Hello my beautiful darling angels, मैं हूं आद्या और आप देख रहे हैं आपका अपना channel exploring Delhi with Aadya. So आपका इंतज़ार मैं ख़त्म कर रही हूं और यहां पर आपके लिए मैं लेकर आ गई हूं इंद्रलोक मार्केट का पार्ट टू। आपने पार्ट वन नहीं देखा, इनकेस मिस कर दिया है तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, मैं आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि उस पर्टिकुलर ब्लॉग में भी बहुत से ऐसे शॉपकीपर्स हैं जो कि आपको काफ़ी अच्छे रेट्स में ऑनलाइन भी प्रोवाइड करवा देते हैं। तो आज के ब्लॉग में मैं आपको बहुत सारे नए शॉप्स दिखाऊंगी और लोकेशन भी साथ साथ बताती रहूँगी, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और स्पेशली जो लोग फैब्रिक लवर्स हैं, आज मैं आपको पूरे ब्लॉग में बहुत सारे फैब्रिक्स भी दिखाने वाली हूँ। कई शॉपकीपर्स ऑनलाइन भी फैब्रिक देते हैं, नंबर वगैरह सब कुछ मैंने प्रोवाइड किया है, तो आप लोग तो स्पेशली पूरे ब्लॉग को एंड तक ज़रूर देखना।
और कल
शाम को ही मैंने आपके साथ में bridal party wear Pakistani suits का ब्लॉग शेयर किया था, इनके हिसाब से मिस हो गया है तो उसे भी ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। सो आज के वीडियो की शुरुआत मैं कर रही हूँ डिस्पेंसरी रोड पर ब्रांडेड फुटवेयर वाले भैया की शॉप दिखाने से। इनकी जो शॉप है ये आपको आठ बजे से लेकर साढ़े आठ बजे के बीच में लगी मिलेगी, तो जब भी आप यहाँ पर आओ टाइमली विजिट करना, क्योंकि रश बहुत ज़्यादा हो जाता है। भैया की अगर टेबल लग गई है और ये चादर बिछ गई है तो समझ जाओ बस कलेक्शन डलने ही वाला है। तो साथ साथ खड़े रह के आप भी नए नए डिज़ाइंस देख सकते हो और जो भी आपके पैर का साइज़ है उसके हिसाब से आप यहाँ से परचेजिंग कर सकते हैं। तो इनमें भैया के पास में हमेशा हर बार हर हफ्ते नए नए आर्टिकल्स आते रहते हैं। इनकी शॉप का कार्ड भी आपके साथ में शेयर करूँगी और क्योंकि ये होलसेलर हैं, इंद्रलोक में इनकी एक परमानेंट शॉप है जो कि संडे को जहाँ तक मुझे याद है बंद रहती है, तो वहाँ पर भी आप डायरेक्टली जाके सिंगल पीस इन्हीं रेट्स में परचेज़ कर सकते हो अगर आप थर्सडे नहीं आ पाओ तो। तो यहाँ पे भैया के पास में शूज़ भी हैं और फुटवेयर भी हैं लेडीज़ वाले, बेलीज़ मोजड़ीज़ हर हफ्ते यहाँ पर कुछ ना कुछ आता ही रहता है। और मैंने आपसे पहले भी कहा था, इस बार भी बोलूँगी, अगर आपको फुटवेयर बाय चांस कंफर्टेबल ना लगे तो ज़बरदस्ती उसे परचेज़ मत करना, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो बहुत सुंदर दिख रहा है। आपके पैरों का मामला है, कंफर्टेबल होना चाहिए तभी परचेज़ करना। और बाय चांस अगर आपको घर ले जाने के बाद में साइज़ ठीक नहीं आता या किसी और के लिए लिया था ठीक नहीं लगा, तो आप भैया से एक्सचेंज भी करवा सकते हो। पर ऐसा नहीं करना है कि दो तीन हफ्ते बाद आ रहे हो, इमीडिएटली आपको नेक्स्ट वीक यहाँ पे फिर आना पड़ेगा एक्सचेंज कराने के लिए। सो भैया की शॉप का कार्ड आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है, अगर आप इनकी शॉप पर जाना चाहो एक बार आने से पहले कॉल ज़रूर करना। आगे यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ तारिक भैया जी के दुपट्टे। तो इस बार भैया ऐसे ऐसे दुपट्टे लेकर आए हुए थे, मुझे लगा ये भैया टू हंड्रेड वाले टू फिफ्टी वाले दिखा रहे हैं, लेकिन इस बार भैया ने ऑलमोस्ट इतने सारे प्यारे प्यारे दुपट्टे सब कुछ सब कुछ हंड्रेड रुपीज़ की सेल में ही डाला हुआ था। और पीछे भी इन्होंने टू हंड्रेड वाले रखे हुए थे, वो थोड़े उनके फैब्रिक अलग होते हैं। जैसे रेड वाला आप देख रहे हो हंड्रेड का ही था, चिनॉन का आप देख रहे हो, ऑर्गेन्जा का, ये सब हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ के आपको मिल जाएंगे। और इंद्रलोक में ही आपको मैंने बहुत जगह पे कुर्ती प्लाजो के सेट्स भी दिखाए हुए हैं, तो आप इस तरीके से दुपट्टा लेके उनके साथ पेयर करके अपना काम चला सकते हो। इस वीडियो में आगे मैं आपको बहुत सारा प्यारा सा कलेक्शन दिखाऊंगी फैब्रिक का, प्योर के फैब्रिक, डायबल फैब्रिक सब दिखाऊंगी। कुछ शॉपकीपर्स ऑनलाइन भी दे रहे हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। लोकेशन वगैरह सब कुछ आज के व्लॉग में मैं आपको साथ साथ दिखाती रहूँगी। तो यहाँ पर दुपट्टे परचेज़ करने के लिए आपको भैया की शॉप पर विज़िट करना होगा, ये ऑनलाइन नहीं देते हैं, फिर भी इनका कॉन्टैक्ट नंबर आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। इनसे आगे मैं बढ़ती हूँ और इनकी दुकान से थोड़ा सा आगे आपको बच्चों के कपड़े मिल जाएंगे, जो कि मैं डिस्पेंसरी रोड पर ही आपको दिखाती हूँ। ये सब कलेक्शन जो मैं दिखा रही हूँ, फुटवेयर का, दुपट्टों का, बच्चों के कपड़ों का, ये सब डिस्पेंसरी रोड पर रहता है। तो यहाँ पर भैया जी ने बेबी गर्ल्स के लिए बहुत ही सुंदर सुंदर ड्रेस सेल में लगाई हुई थी। प्राइस आप देख सकते हो, किसी शॉप में लेने जाओगे तो मतलब बहुत ही कम बजट की भी मैं बात करूँ तो भी 500-600 से कम का ये सेट नहीं है। सो यहाँ पे सारे फ्रेश आर्टिकल्स हैं, आप ले सकते हैं। नेक्स्ट अब जो मैं आपको दुकान दिखा रही हूँ, ये मैं थोड़ा बाहर के एरिया में आ गई थी, ट्रांसफार्मर के सामने वाले एरिया में। तो वहाँ पे मैं सुबह सुबह थोड़ा सा देखने के लिए पहुँची कि कौन से शॉपकीपर क्या लेकर आए हुए हैं। ट्रांसफार्मर और कूड़ा घर के सामने वाला जो एरिया है, तो यहाँ पे एक भैया जी ने फिफ्टी रुपीज़ में फैब्रिक का सेल लगाया हुआ था। और इसमें ज़्यादा नहीं तो आपका एक छोटा कुर्ती बन सकता है या कोई ब्लाउज़ पीस या ऐसा कुछ बन सकता है। पूरी शर्ट बनाने जितना फैब्रिक तो ये नहीं था। इनके बगल में यहाँ पर भैया बेडशीट की सेल लगाए हुए थे। ये है पूरा आपका ग्लेस कॉटन, ढाई सौ रुपये में दो डबल बेड की बेडशीट्स आपको मिल जाती हैं, जिसे आप घर ले जाके बीच से कट करते हो तो दो डबल बेड साइज़ आपको मिल जाता है। यहीं पर आपको कर्टन मिल जाएंगे। जो भैया हमारे कर्टन वाले हैं जो मेरठ से आते हैं, वो उन्होंने अभी तक शॉप लगाई ही नहीं थी। तो यहाँ पे नेट के कर्टन मैं आपको दिखा रही हूँ, ये सब हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में रहने वाले हैं। इसमें सात फुट नौ फुट दोनों आपको मिलेगा। जो भी लेना है अच्छे से चेक करके लेना है। तो देखिए कूड़ा घर है, सामने ट्रांसफार्मर है और उसके सामने पूरा एरिया है। और यहीं पर याद होगा जो मेरे चैनल से पहले से जुड़े हुए हैं, मैं आपको यहाँ पे टेलीफोन वाली गली दिखाती थी। तो इसी टेलीफोन वाली गली में आने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएंगी ब्यूटीफुल सी बेडशीट्स। इसमें जयपुरी कॉटन बेडशीट्स भी रहती हैं। और नीचे ना भैया के पास में अगर आपको बिना पिलो कवर के बेडशीट चाहिए तो वो ढाई सौ रुपये की मिलेगी, जयपुरी कॉटन वाली, अच्छे बड़े साइज़ में, तो वो भी आप ले सकते हो। नीचे जैसे भैया दिखा रहे हैं, ये सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ की है, लेकिन इसमें पिल्लो कवर नहीं आएगा। और महंगे से महंगा यहाँ पे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ तक का मिल जाता है। तो ये रेड टी शर्ट वाले भैया जो हैं ये बेडशीट वाली शॉप पर रहते हैं। और इस फ़ोन नंबर वाली फ़ोटो में जो दूसरे भैया हैं ये लाते हैं एक्सपोर्ट क्वालिटी का रियॉन फैब्रिक। इसमें कॉटन भी होता है भैया के पास, कभी-कभी रियॉन भी होता है। तो यहाँ पे जो फैब्रिक मैं आपको दिखा रही हूँ उनके प्रिंट्स बहुत ही सुंदर रहते हैं। हर बार भैया का एक ही रेट है काफ़ी टाइम से, मात्र साठ रुपये मीटर। तो इनसे भी आप चाहो ऑनलाइन के लिए संपर्क कर सकते हो, अगर अवेलेबल होगा तो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। ये अभी येलो बिल्डिंग जो मैंने आपको दिखाई, ये सबा नर्सिंग होम है, स्कूल की बिल्डिंग के बिल्कुल सामने आपको मिलेगा। सबा नर्सिंग होम के पास ही आपको एक चिप्स कुरकुरे वाली दुकान दिख जाएगी और वहाँ पर मिलेंगे आपको ये फुटवेयर वाले भैया। सो इनका प्राइस भी काफ़ी जेन्युइन है, जो भी आपको पसंद आए ले सकते हो। इसमें फ्लैट्स, हील्स सब कुछ आपको मिल जाएगा। सुबह इनकी शॉप भी जो है लगभग साढ़े आठ से पौने नौ के बीच में आपको लगी मिल जाएगी। बाहर का जो मार्केट एरिया है थोड़ा सा देर से लगता है, लेकिन अंदर जो कई शॉप्स मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे दासू सूट वाले भैया की, गुड्डू भैया की, वो सब आप लगा लो सात से साढ़े सात के बीच में लग के तैयार हो जाती हैं। तो अब मैं सबा नर्सिंग होम से एंट्री कर रही हूँ, सबा नर्सिंग होम वाली ही गली में। तो यहाँ पे एक दीदी जी बेडशीट्स की शॉप लगाती हैं, इनके पास आपको बेडिंग के सेट्स भी मिल जाएंगे। इसमें बच्चों का भी बेडिंग सेट है जो ब्राउन कलर का मैंने दिखाया। कुशन वाले जो इसमें पिल्लो कवर्स हैं, बेडशीट्स, अलग से कुशन कवर, सब कुछ इस तरीके के सेट्स मिल जाएंगे। और नीचे जो आप देख रहे हो ये आपके किंग साइज़ की बेडशीट रहेगी और साथ में इसमें कुशन वाले आपको पिलो कवर्स मिल रहे हैं जो कि थोड़े से फोम वाले होते हैं उस तरीके के। तो देखिए स्कूल वाली बिल्डिंग है, उसी के बिल्कुल सामने वाली लेन में मैं हूँ। एंड चलते चलते मुझे लेफ़्ट साइड में एक दीदी की शॉप दिखी जिनके पास में काफ़ी अच्छे अच्छे आर्टिकल थे, जैसे कि मैं आपको संडे सदर क्रॉकरी मार्केट में दिखाया करती थी। तो उन्होंने बोला कि अंदर गली में जाके आप दिखा दो, वहाँ पे बाकी सब कलेक्शन है। सो इनका नंबर मैंने ऊपर मेंशन कर दिया है, इन भैया से आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो जो भी आपको पसंद आए। मैट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे स्किड फ्री, बहुत ही अच्छे, आजकल ये बहुत ट्रेंड कर रहे हैं, three D seven D prints में आपको मिलेंगे। प्राइस भी काफ़ी जेन्युइन है। देखो चांदनी चौक क्लॉथ मार्केट में ये आपको वहाँ पे हंड्रेड का मिलेगा और यहाँ पे वन थर्टी का मिल रहा है। कम से कम आप इतना तो कॉमन सेंस रखते हो कि जहाँ आप चांदनी चौक जाओगे, भीड़ धक्का, किराया, और तब जाके आप वहाँ पे सौ रुपये की चीज़ लोगे, तो भैया जी आपको मार्केट में ही बैठे बैठे एक सौ तीस की दे रहे हैं। तो इतना मार्जिन चलता है इसमें। ऐसा मत सोचना आपके यहाँ के दुकानदार महंगा दे रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर सौ पचास रुपये कुछ ऊपर है तो उसकी वजह यही है कि आपको वो आपके एरिया में अवेलेबल करवा रहे हैं ना, ट्रांसपोर्टेशन के भी तो खर्चे लगते हैं। तो सबा नर्सिंग होम वाली गली में आप आओगे, पहले कट में जो लेफ़्ट में जा रहा है उसमें आपको ये मोइन भाई मिलेंगे, जिनके पास अभी मैंने आपको वो सब प्लास्टिक का सामान दिखाया। और इसके बाद जो गली आएगी वो रहेगी बिलाल भाई साड़ी वाले। बाकी ये सीधी गली चलती रहती है इसी तरीके की, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना, स्कूल के सामने सबा नर्सिंग होम है, उसके उसके मतलब उस गली में आपको एंटर करना है, उस बिल्डिंग के साथ वाली। जैसे एंटर करोगे एक लेफ़्ट में सबसे पहले गली आएगी, उसमें मोइन भाई है, ठीक है। उसमें अगर आपको नहीं जाना और सीधे चलो, फिर एक और गली आएगी लेफ़्ट में ही, उसमें आपको घरचोला साड़ी वाले भैया मिलेंगे। तो घरचोला साड़ी वाले भैया की ही लेन में फ़िलहाल मैं हूँ और यहाँ पर आपको रग्स, मैट्स और बेडशीट्स के काफ़ी अच्छे कलेक्शन देखने को मिलेंगे। बेसिकली ये भैया ना कभी भी कुछ भी लाते हैं, जैसे एक्सपोर्ट क्वालिटी वाले अभी मैंने आपको बेडशीट्स दिखाए, इनके पास सामने जो मैट्स हैं तीन सौ चार सौ में मिल जाएंगे। और नीचे एक उन्होंने काफ़ी बड़े साइज़ का मैट रखा हुआ था जो कि उन्होंने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कोट किया था। अगर वर्थ लगे तो लो, नहीं तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। यहाँ पर मैं आपको हर रेंज दिखाती हूँ क्योंकि सब तरीके की बजट वाले लोग यहाँ पर आते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको तीन हज़ार पच्चीस सौ का भी सूट दिखाती हूँ, तीन सौ वाला भी दिखाती हूँ। जैसा ठीक लगे वैसे शॉपिंग करो, नहीं तो मत करो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। कोई ज़बरदस्ती आपके घर से आपको खींच के मार्केट में नहीं ला रहा है। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो ये मार्केट आपके लिए है। जो भी ज़रूरत का सामान है आपके घर गृहस्थी का, आप यहाँ से ले सकते हो। लाल साड़ी वाले भैया की शॉप मैंने दिखा दी, उन्हीं के बिल्कुल सामने आपको मैट वाले भैया मिलेंगे। अब सबा नर्सिंग होम वाले ही गली में जब आप आगे बढ़ोगे, यहाँ पे आपको मिलेंगे राजू भाई, जिनके पास सारा आपको लेटेस्ट ट्रेंडिंग कलेक्शन मिलेगा। मंगलसूत्र, रिंग्स, इस तरीके के सेट्स मिल जाएंगे। डेली वेयर के इयरिंग्स आपको मिल जाएंगे, पार्टी वेयर इयरिंग मिल जाएंगे, आर्टिफिशियल गोल्ड की चूड़ियाँ मिल जाएंगी। तो ज्वेलरी जो भी एक बेसिक होती है सूट में, साड़ी में साथ में पहनने के लिए, बहुत ही सुंदर सुंदर आ, क्या कहते हैं डिज़ाइंस में और बहुत ही जेन्युइन प्राइसेस में आपको मिलेगी। अब यहाँ पे मैं एक एक का प्राइस कोट नहीं कर रही क्योंकि ऑलरेडी भैया के प्राइसेस बहुत जेन्युइन है। सौ, डेढ़ सौ, दो सौ के अंदर अंदर आपको ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। और इनकी शॉप के अलावा आगे भी एक मैं ज्वेलरी वाले भैया की शॉप आपको दिखाऊंगी वीडियो में, तो बने रहिएगा। यहाँ पे अगली जो मैं आपको शॉप दिखा रही हूँ, ये राजू भैया के बिल्कुल बगल में थी। ये वही भैया हैं जो थोड़ा सा पहले टाइम तक चिकनकारी कुर्तियाँ लाए थे ऑर्गेन्जा वाली। सो इस बार भैया बहुत ही अच्छे ब्रांडेड सेट्स लाए हुए थे, आप देख सकते हो। ये सारे ब्रांड के पीसेज हैं ओरिजिनल टैग्स के साथ में। इनमें ज़्यादातर में दुपट्टा नहीं था, कुर्ती और प्लाजो इसी तरीके के सेट्स थे, बट ये ज़्यादातर ब्रांड में थे, बहुत ही अच्छी क्वालिटी। अगर नेक्स्ट टाइम मिलेगा तो ज़रूर दिखाऊंगी। यहाँ पे इनके पास इस तरीके का कलेक्शन कभी-कभी आता है, हमेशा नहीं आता। और सामने जो मैं ड्रेसेस दिखा रही हूँ, ये थोड़े से फ्रॉक स्टाइल और अनारकली स्टाइल में कुर्ती के साथ थे, दुपट्टे वाले सेट, तो इनका प्राइस अलग था। ये भी आपको कहाँ मिलेंगे? सबा नर्सिंग होम वाली गली में, जो मैं पहले आपको कलाकार स्ट्रीट बताती थी। अब वो बैनर ही हट गया है क्योंकि वो काफ़ी हाइट पे लगा रहता था, तो कितनी भी भीड़ हो कम से कम वो बैनर तो दिख जाता था, इसलिए मैंने उसका नाम कलाकार स्ट्रीट रखा था। फ़िलहाल पता नहीं कौन सा आंधी तूफान उस बैनर को उड़ा ले गया है, तो <laughs> उसका कोई फ़ायदा अब रह नहीं गया। अंकल जी की कुर्ती की शॉप के जस्ट बगल में यहाँ पे बेबी बॉयज़ के लिए बहुत ही प्यारे प्यारे सेट्स हैं, जो कि है मात्र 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 दो सौ रुपये के। और इससे भी और बेटर क्वालिटी और सुंदर शोरूम वाले ब्रांडेड वाले अभी मैं आपको आर्टिकल दिखाऊंगी बेबी बॉयज़ के, बने रहिएगा। और ये जो सबा नर्सिंग होम वाली गली है, ये ख़त्म हो जाती है गुप्ता भाई फुटवेयर की दुकान के साथ ही। ये लास्ट शॉप है इस गली में। इनके पास मोजड़ी फ़िलहाल मिल रही है, अगर आपको कहीं और ना मिले तो भैया के पास ज़रूर मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से भी आप परचेजिंग कर सकते हो। अब मैं आपको बाहर <clears throat> से एंट्री मार्केट में करवा रही हूँ, ज़ारा बैग वाले भैया की गली में। मेट्रो के गेट नंबर पाँच से, इंद्रलोक मेट्रो के गेट नंबर पाँच से एग्जिट करने के बाद सीधे हाथ पे जब आप चलोगे तो आपको सबसे पहला जो चौड़ा वाला गेट मिलेगा वही ज़ारा बैग वाले भैया की गली है। तो यहाँ पे जो कुरैशी फैशन से मैं आपको दुकान दिखा रही हूँ, ये वही है जो मंगोलपुरी में डिज़ाइनर ड्रेसेस, गंगा मुस्कान सज्जन वाले सूट रखते हैं मंगोलपुरी कतरन मार्केट में। तो उनकी एक ये शॉप भी है, इसमें कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह सब मेंशन है, आप चाहो तो कॉल कर सकते हो।
इनके जस्ट सामने आपको एक अंकल जी मिलेंगे, इनके पास में स्टिचिंग मटेरियल काफ़ी अच्छे रहते हैं, बटन्स आपको मिल जाएंगे, लेसेस मिल जाएंगी, टसल्स मिल जाएंगे, जो भी स्टिचिंग मटेरियल में रिक्वायर्ड होती हैं चीज़ें वो अंकल यहाँ रखते हैं। सो पार्ट वन में मैंने आपको दिखाया था, मैंने एक कुर्ती प्लाजो लिया था बड़ा ही इंडो वेस्टर्न स्टाइल का। उसके लिए मैंने लगे हाथ यहाँ से रेड कलर के बटन्स ले लिए क्योंकि वो बिल्कुल प्लेन है, प्रिंटेड है, बहुत ही कम छोटे छोटे उसमें कहीं कहीं सीक्वेंस लगे हुए हैं। तो मैंने सोचा मैं उसके ऊपर कुछ काम करूँगी। <laughs> सो अभी मैंने पहनने का कोई मूड नहीं है, बस <clears throat> रख दिया है मैंने ला के धो के, अच्छा है लेकिन। तो यहाँ पे दस, बीस, तीस, चालीस, पचास अलग अलग बटन्स हैं, अलग अलग क्वालिटी है। और यहाँ पे देखिए आपको इस तरीके के बीड्स मिल जाएंगे, मोती मिल जाएंगे, बहुत ही प्यारा प्यारा सामान रखते हैं। इनके ब, इनके जस्ट बाद में ज़ारा बैग वाले भैया की ही गली में ये भैया मुझे फाइनली मिले, जो कि मैंने भोगल की ट्यूसडे मार्केट में दिखाए थे। वहाँ पर भैया प्योर का ही सूट फैब्रिक लाते हैं, प्योर की साड़ीज़ लाते हैं। अगर आपको पहचान है और आपको बजट सूट करता है तो आप यहाँ से ख़रीदारी कर सकते हैं। आनंद भाई इनका नाम है, भाई मैंने लगाया, इनका नाम आनंद है। सो फ़ोन नंबर भी मैंने यहाँ पे कोट कर दिया है। और ये ऑनलाइन देंगे नहीं देंगे मुझे नहीं पता, आप देख लेना अपने लेवल पे, क्योंकि वो फेस भी नहीं दिखाते हैं। तो अगर आप पर्सनली खुद ट्रस्ट कर सको then it's fine, otherwise best है कि आप मार्केट में आइए, अपने सामने चीज़ को देखिए, अच्छे से चेक कीजिए, उसके बाद परचेज़ करना, ठीक है। सो इनके पास में ये कुछ साड़ीज़ हैं जो कि सब प्योर की आइटम है। इसमें अभी मैं आपको दिखाती हूँ एक हल्की हल्की वेट वाली प्योर क्रेप की साड़ी, क्योंकि वो बहुत अच्छी लग रही थी। आ, पीछे जो आप देख रहे हो इनमें सारा क्रेप वाला फैब्रिक है। एक तो ये भी अच्छा है, बहुत ही प्यारा, इसका प्रिंट अच्छा है, पहनने में डेली वेयर में बहुत ही प्यारी लगेगी। और ये भी जो आप देख रहे हो ये भी प्योर क्रेप का आर्टिकल है। सो भाई कह रहे थे कि भाई शोरूम में नाना करते बारह हज़ार की साड़ी होगी एंड ऑल। सो देख लेना, आपको पहचान है तो परचेज़ कर सकते हो। इनके जस्ट बगल में आपको एक कुर्ती और ऐसे शॉर्ट क्रॉप टॉप्स वाले भैया मिल जाएंगे। इनके पास में हर तरीके की चीज़ आपको मिलती है, प्लस साइज़ की भी कुर्ती मिलेगी, कभी भी कुछ भी आ जाता है, लेकिन रहता सब ऐसा कुर्ती और वन पीस ड्रेसेस का कलेक्शन है। दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ हर प्राइस यहाँ पर आपको मिलेंगे। एंड फाइनली अब मैं आपको ज़ारा बैग वाले भैया की दुकान दिखा रही हूँ। इनके पास बैग्स बिल्कुल भी नहीं थे, थे तो सिर्फ बहुत ही सुंदर सुंदर से पिलोज़, जो कि एक नॉर्मल पिलो जो हमारे घर में होता है उससे थोड़ा सा छोटा साइज़ था कुशन के लिए। और साथ ही में इनके पास में उसी के साइज़ में मिल रहे थे कुशन कवर्स। सो कुशन में जो थोड़ा सा जैसे हैवी हैंडवर्क वाला है तो वो थर्टी का था, नॉर्मल वाला ट्वेंटी का था। बाकी पिलोज़ वगैरह बहुत अच्छे थे। आपने भी अगर भैया से ख़रीदारी की है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। कुछ इनके पास चीज़ें ऐसी रहती हैं कि बस आप अगर घर ले जाके ठीक से वॉश कर लोगे ना तो चमक उठेंगी। ये सब एक्सपोर्ट का माल होता है, सो वो भैया के पास में यहाँ पर आपको मिल जाता है। इनके शॉप से जब आप बाहर निकलेंगे और बिल्कुल लेफ़्ट में कॉर्नर में आपको भैया की शॉप मिलेगी। ये वही भैया हैं जो कि आसिफ भैया शॉप लगाते थे, वही वाला एरिया है। पर आसिफ भैया आजकल कुर्ती प्लाजो के सेट सेल करते हैं साढ़े तीन सौ वाले, और यहाँ पर जो भैया जी हैं उनका नाम और नंबर चेंज हो गया है, तो इस बात का ध्यान रखना। अगर आप यहाँ से कोई सूट ख़रीदो तो उसके लिए आसिफ भैया को ब्लेम मत करना, ठीक है। अभी इनका मैं आपको फेस भी दिखा दूँगी, नंबर भी दिखा दूँगी। फ़िलहाल इनके पास में प्राइस वही है जो आसिफ भैया का भी होता था, साढ़े आठ सौ रुपये का। बहुत ज़्यादा भैया की शॉप में रश रहता है। और इनकी जो शॉप है वो मैंने अभी आपको दरियागंज के I think part one या पार्ट टू में दिखाई हुई है, जहाँ पर मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स मिले थे। वो लोग शादी की शॉपिंग के सूट्स लेने के लिए यहाँ पर आए हुए थे भैया के पास दरियागंज में। तो अगर आपको भी बिज़नेस के पर्पज़ से लेना है या थोड़ा बल्क में सूट लेना है तो मैं आपको हमेशा कहती हूँ आप दरियागंज में जाके परचेजिंग कीजिए फिर इस तरीके के सूट्स की, वहाँ पे आराम से आप बैठ के चेक करके ले पाओगे, ठीक है। सो जिशान भाई हैं, इनका नंबर भी आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है। इनकी दुकान के बिल्कुल सामने यहाँ पे बच्चों के इस तरीके के बाबा सूट, ड्रेसेस और टी शर्ट, टॉप्स ये सब मिल रहे थे वन सिक्सटी रुपीज़ की सेल में, और ये सारे फ्रेश हैं। अब ये जो मैं आपको सूट की दुकान दिखा रही हूँ जिशान भाई की और ये बच्चों के कपड़ों की, ये वापस से पूरा डिस्पेंसरी रोड ही है। तो डिस्पेंसरी के जस्ट सामने जो रोड चल रही है, जो गली चल रही है, उसमें लेफ़्ट और राइट साइड में बहुत सारी शॉप्स आपको लगी मिलेंगी। बच्चों के कपड़े, फुटवेयर और सूट्स सबसे ज़्यादा मुझे लगता है इसी वाली पटरी लेन पर मिलते हैं, तो वो सब आपको यहाँ मिल जाएंगे। इन्हीं भैया के टेबल के बाकी हिस्से में बॉयज़ के लिए बहुत प्यारा शर्ट था, जैसे राखी आ रही है तो अगर आप बेबी बॉयज़ के लिए लेना चाहते तो ले सकते थे, क्योंकि अब तो राखी के बाद ही इंद्रलोक मार्केट लगेगा। बट वेल, त्यौहार और भी हैं, फंक्शंस और भी घर में होते रहते हैं। तो ये भैया हैं, देखिए पूरा सीधा डिस्पेंसरी रोड है और यहाँ पे भैया आपको मिल जाएंगे। इनकी शॉप के बिल्कुल बगल में अंदर गली जाती है जो मैं आपको दिखाती हूँ, ब्रांडेड बैग वाले भैया की गली। सो ये भैया भी आप लगा लीजिए नौ से सवा नौ के बीच में आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इनके पास स्टार्टिंग टू फिफ्टी रुपीज़ से हो जाती है। यहाँ पे जो स्लिंग्स वगैरह मैं दिखा रही हूँ इनमें, ठीक है, ऐसा नहीं है कि टू फिफ्टी में वो कोई बैग दे रहे हैं, टू फिफ्टी में स्लिंग्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, वो भी अगर आप टाइमली जाओगे तो, अदरवाइज़ फिर तीन सौ साढ़े तीन सौ वाले होते हैं। आ, यहाँ पर भी आप प्लीज़ जो भी लेना अच्छे से चेक उसे ज़रूर कर लेना, बाद में कोई फर्दर रिटर्न एक्सचेंज नहीं होता है। और भैया से जहाँ तक मुझे पता चला वो अभी जनकपुरी सी फोर नहीं जा रहे हैं, क्योंकि मैं भी लास्ट टू टाइम से वहाँ गई हूँ, वहाँ भैया की मुझे शॉप नहीं मिली। इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी आगे शेयर करूँगी, इंस्टा आईडी शेयर करूँगी। अगर आप इनसे घर बैठे परचेज़ करना चाहते हैं तो one single piece purse, clutch जो भी आपको पसंद है आप ले सकते हो। Travelling bags, college bags, school bags और purses, clutches, office going bag, सब कुछ इनके पास में आपको मिल जाता है। प्राइस रेंज अलग अलग है, ठीक है, कलर्स वगैरह सब आपको इसमें मिलेंगे, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी ये भोगल के ट्यूसडे मार्केट में लगाते हैं, आप ही लोगों ने बताया था। एंड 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 और हाँ, वेडनेसडे मोती नगर में लगाते हैं। तो ठीक है, तो इनसे आप ख़रीदारी कर सकते हो। अच्छे से चेक ज़रूर कर लेना, मटेरियल वगैरह पूछ लेना, मैं फिर कह रही हूँ, क्योंकि रिटर्न एक्सचेंज नहीं होता है। चीज़ आपको फ्रेश ही मिलेगी, लेकिन जो भी आपको चाहिए साइज़ वगैरह हर चीज़ को अच्छे से कंफर्म कर लीजिएगा, उसके बाद ही परचेज़ करना।
और इनकी जो शॉप लगती है वो डिस्पेंसरी रोड में जो सबसे फर्स्ट कट आता है ग्रीन मस्जिद के सामने वाली गली, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। नंबर मैंने यहाँ पर शेयर कर दिया है। ब्रांडेड बैग वाले भैया के बिल्कुल पास में ही ना आपको एक छोटी सी दुकान दिखेगी। अंदर जाओगे आप तो ऐसे दो कमरे से बने हुए हैं, तो वहाँ पे भी जेंट्स का बहुत ही अच्छा कलेक्शन मिलता है टी शर्ट्स का। इसमें आपको ड्रॉप शोल्डर वाली भी मिल जाएगी, पॉकेट वाली मिल जाएंगी, बड़े साइजेस भी मिल जाएंगे। तो प्राइस मैंने यहाँ पे दो सौ से साढ़े तीन सौ रुपये कोट कर दिया है, क्योंकि इसमें ढाई सौ वाली भी थी, तीन सौ वाली भी थी। जो ड्रॉप शोल्डर ये मैं आपको दिखा रही हूँ ये साढ़े तीन सौ वाली थी। ट्राउज़र्स मिल जाएंगे, इसमें शॉर्ट्स मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो जेंट्स के परचेजिंग करने के लिए ब्रांडेड बैग वाले भैया की गली में आप आओ, उनके शॉप के बिल्कुल बराबर में ही ये आपको जेंट्स वेयर का शॉप मिल जाएगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पे शर्ट्स नहीं थी, तो गली है, ये देखिए शॉप मैंने आपको दिखा दी। इस गली में आप बिल्कुल सीधा चले जाओ, सामने झूले वाला पार्क की दीवार चल रही होती है और उसकी ही बिल्कुल पास में टेबल पे यहाँ पे बेबी बॉयज़ का इतना प्यारा एथनिक वेयर था। ऐसा लग रहा था कि मान्यवर के जो आर्टिकल्स होते हैं ना उनको छोटा कर दिया हो, क्योंकि ये सारे ही इतने ब्यूटीफुल और डिज़ाइनर हैं। और ये पूरे आज के व्लॉग का शो स्टॉपर पीस था जो मैं आपको ये सी ग्रीन वाला सेट दिखा रही थी। उसका वेस्ट कोट इतना प्यारा शाइनी ऐसा बहुत बहुत ज़्यादा सुंदर, और इतने पीसेस तो भैया ने अभी लगाए ही नहीं थे यार, सारे बहुत सुंदर थे। मुझे लगता है स्पेशली भैया राखी के लिए लेकर आए हुए थे। इतने कम प्राइस में कहीं भी मिलना मुश्किल है। देखिए वहाँ पे ब्रांडेड टी शर्ट वाले भैया की दुकान है झूले वाले पार्क में, ये गली है ब्रांडेड बैग वाले भैया की, और गली जहाँ ख़त्म होती है सामने बिल्कुल टक्कर पे ही भैया जी ने यहाँ पे बेबी बॉयज़ का कलेक्शन लगाया हुआ था। तो इसमें नाना करते भी सात आठ साल तक के बच्चों का कलेक्शन था। ये ऑनलाइन नहीं देते हैं इसलिए मैंने नंबर यहाँ पे कोई मेंशन नहीं किया है। एंड अब मैं आ गई हूँ ब्रांडेड टी शर्ट वाले भैया जी की शॉप में। यहाँ पर आपको शर्ट्स मिल जाएंगी साढ़े पाँच सौ से साढ़े छः सौ में। और जब मैं यहाँ पे शर्ट्स दिखा रही होती हूँ मेरा हाथ दुख जाते हैं, मैं बड़ी मुश्किल से कोई शर्ट बाहर निकाल के उसको सीधा करके पूरा फैला के जैसे ही कैमरा ऑन करके उसे कवर करने लगती हूँ, बगल की कोई आंटी आके ढप्प से उसके ऊपर कोई और शर्ट डाल देती है, क्योंकि वो बेचारी अपनी मेहनत कर रही है शर्टों के साइज़ ढूंढने में। तो बस आप यहाँ पे विज़िट करना, शर्ट्स आपको मिल जाएंगी। प्राइस रेंज मैंने आपको बता दिया है। दूसरी टेबल पर यहाँ पर आपको टी शर्ट्स मिल जाएंगी, तो इसमें भी साइजेस अलग अलग हैं। अगर बड़ा साइज़ आप लेते हो ना, जैसे थोड़ा थ्री एक्सएल फाइव एक्सएल, तो उसके प्राइजेस सौ पचास रुपये डिफ़र करेंगे, राइट। और भैया जी की शॉप से बिल्कुल मैं बाहर निकली तो यहाँ कॉर्नर में ना एक भैया ने बहुत ही क्यूट ऐसे पॉम पॉम वाले टसल्स रखे हुए थे, और ये इतने क्यूट हैं कि मैं इन्हें परचेज़ करने से खुद को नहीं रोक पाई। तो ऊपर जो आप ये देख रहे हो मेरे हाथ में अभी जो मैं दिखा रही हूँ ये सब सिंगल सिंगल हैं, और नीचे जो पैकेट में थे वो सब पेयर में थे। तो पेयर में मुझे कोई पर्सनली ऐसा अच्छा नहीं लगा, उसमें कलरफुल ज़्यादा नहीं थे। यहाँ से मैंने ऊपर में से दो लिए थे, ट्वेंटी रुपीज़ का ईच।
तो अगर आप ये लेना चाहो ले सकते हो। ड्रेसेस, ब्लाउजेस, बच्चों की फ्रॉक्स में लगा लो या बैग में लगा लो, होम डेकोर में यूज़ कर लो, कुछ भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको लेसेस वगैरह भी सब कुछ मिल जाएंगे। तो बस ये दो मैंने परचेज़ किए थे। अच्छा, अब मैं आपको लेकर आ गई हूँ दिल्ली कलेक्शन वाले भैया जी की दुकान में और यहाँ पे आप जो भी लेना चाहते हो ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हो। इस बार भैया ने बहुत ही सुंदर सुंदर ड्रेसेस ऑलरेडी डिस्प्ले में लगा रखी थी। अभी उनके प्राइजेस भी मैं आपको बताऊंगी आगे। देखिए, एक बिल्डिंग है झूले वाले पार्क में, उसका जो ग्राउंड फ्लोर है ना उसमें आ, एक दो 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 तीन कमरे हैं, ठीक है। उसमें से एक कमरा जो है वो दिल्ली कलेक्शन वाले भैया की शॉप का है और बाकी उसी सेम बिल्डिंग में जो बाकी एक दो कमरे हैं वो ब्रांडेड टी शर्ट वाले भैया जी की शॉप के हैं। ब्रांडेड टी शर्ट वाले भैया ने वहाँ पे दो शॉप ले रखी हैं और दिल्ली कलेक्शन वाले भैया ने एक शॉप ले रखी है। बिल्डिंग सेम है जो कि झूले वाले पार्क में, राइट। आप किसी से भी पूछ लेना, आप तो मोस्टली सबको पता ही है, they will help you out. तो ये सामने जो ड्रेसेस लगी हैं प्योर की हैं ये। सो प्राइजेज़ इनके मैंने कोट कर दिया। अगर आप लेना चाहो तो एक बार साइज़ वगैरह ज़रूर कंफर्म कर लीजिएगा क्योंकि रेडी टू वेयर है। और यहाँ पे मुझे दूर से ही ना एक आइस ब्लू कलर का ये सूट बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था, या आप इसे इंग्लिश ब्लू भी कह सकते हो। प्योर का सूट है, हैंडवर्क देख लो, कलर देख लो, मैं तो इस कलर पे फ़िदा हूँ। साथ में ऐसा पाकिस्तानी प्रिंट वाला दुपट्टा मिल रहा था प्योर का, बहुत ज़्यादा सुंदर। और बाद में भैया ने मेरा दिल जलाने के लिए एक यहाँ पे पर्पल कलर का सूट भी दिखाया कि आद्या जी ये भी दिखाओ। मैंने कहा यार क्या करते हैं ये लोग। <laughs> तो यहाँ पे आ, मैं सूट्स के किसी के भी प्राइस नहीं बता रही हूँ क्योंकि अगर भैया आपको बता रहे हैं तीन हज़ार चार हज़ार तो डिपेंड करता है कस्टमर कैसे है। भैया के तो बहुत पुराने कस्टमर्स भी यहाँ पर आते हैं तो उनको वो रेट बार्गेन कर लेते हैं, ठीक है। और फाइनल रेट वगैरह कुछ नहीं यार, यहाँ पे घुसना इतना मुश्किल है। मैं यहाँ पे एंटर कर जाती हूँ और थोड़ा कलेक्शन दिखा पाती हूँ, मेरे लिए ये भी बहुत है। तो यहाँ पे जो मैं सूट्स दिखा रही हूँ ना, बेसिकली ये वो हैं जो भैया दे रहे थे कस्टमर्स के सूट दूसरे भैया को पैक करने के लिए। तो ये आ गया है लेवेंडर शेड का सूट, बहुत ही सुंदर कंट्रास्ट एम्ब्रॉयडरी के साथ में। एंड आ, ये सुहावी का सूट है, पता नहीं, देखना पड़ेगा। और सामने उधर भी सब भैया लोग सूट दिखा रहे हैं, इधर भी चल रहा है सूट का पैकेजिंग। तो ये आप ले सकते हो। यहाँ पे ज़्यादातर आपको प्योर के आर्टिकल मिलेंगे। अगर आपको कॉटन वाले भी चाहिए तो वो भी मिल जाते हैं। मतलब यहाँ पे हज़ार रुपये से सूट्स की स्टार्टिंग हो जाती है और एंड तो वैसे कोई भी नहीं है, जैसे जैसी कलेक्शन होगी उसी तरीके का प्राइस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये देखिए सामने भैया कुछ कस्टमर्स को येलो ड्रेस दिखा रहे हैं, कितनी प्रिटी लग रही है ये, देख रहे हो। फ्रंट बैक दोनों बहुत ही प्यारा सा है। और एक और यहाँ पे पाकिस्तानी टाइप का सूट मैं आपको दिखा रही हूँ प्योर में, क्रोशिया लेसेस और ये येलो के साथ जो मल्टी कलर का ये पूरा काम है ना, बहुत सुंदर है। ज़ीरो सीक्वेंस हाथ में लगे हुए हैं, इसका दुपट्टा भी बहुत प्यारा था। तो ऐसा अगर आपको बहुत हटके कलेक्शन चाहिए तो आप ले सकते हो। यहाँ पर आने के लिए आपका थोड़ा बजट जो है वो लाइक इस तरीके के सूट्स के लिए जो मैंने दिखाए तो वो दो से चार के बीच में होना चाहिए, दो से चार हज़ार के बीच में। अच्छा, अब मैं इनकी शॉप से बाहर आ गई हूँ। मुश्किल से दो कदम की दूरी पर ही यहाँ पर आपको क्रॉकरी वाले भैया मिल जाएंगे, जो कि झूले वाले पार्क में अपनी शॉप लगाते हैं। पूरे इंद्रलोक में जो सबसे बेस्ट क्रॉकरी शॉप है वो भैया जी की है। इनकी भी जो परमानेंट शॉप है वो आज़ाद मार्केट में है। आप वहाँ से भी जाके ख़रीदारी कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे इनकी शॉप का कोई बोर्ड वगैरह कुछ भी नहीं लगा हुआ। वो तो बस भैया की कलेक्शन आप देखोगे ना तो वहाँ पे भी शॉप के बाहर इन्होंने ऐसी टोकरे लगा रखे होते हैं, अपने आप पहचान में आ जाएगी। तो यहाँ से आप ये फ्लास्क वगैरह सब कुछ ले सकते हो। और झूले वाले पार्क में ही देखो ये भैया लौट आए हैं ज्वेलरी वाले। अभी मुझे ये नहीं पता कि अगले हफ्ते ये आएंगे कि नहीं आएंगे। सेम वही डिज़ाइंस जो भैया पहले लेकर आए हुए थे, बस उसी वजह से मैं पहचान गई। और भैया बस थोड़ा सा क्लियरेंस सेल इस टाइम लगा रखा था उन्होंने रक्षाबंधन की वजह से, तो ज़्यादातर आर्टिकल इन्होंने हंड्रेड हंड्रेड में सेल किए हुए थे। अच्छा, अब दिल्ली कलेक्शन के जस्ट बगल में एक कुर्ती वाली शॉप मैं आपको दिखाती हूँ। यहीं पे आपको प्योर की साड़ी भी मिलती है। तो यहाँ पे जो सामने कुर्तियाँ हैं चिकनकारी वाली, ऐसे चार सौ पाँच सौ रुपये की है। और नीचे यहाँ पे आपको कुछ कुर्तियाँ मिल जाएंगी ऐसे ब्रांडेड वाली, तो इनका प्राइस टू हंड्रेड रुपीज़ रहता है। देख लेना आपको जो भी पसंद आए। और जो प्योर की साड़ियाँ भी लाते हैं ना, उन्हीं के पास में इस बार फैब्रिक भी था। तो यहाँ पे ढाई मीटर फैब्रिक ये दे रहे हैं एक सौ पचास रुपये का, और इसमें कलर्स वगैरह भी बहुत सारे हैं। ये पूरा प्योर कॉटन है चिकनकारी वर्क के साथ में। और भैया के पास जो प्योर की साड़ी मैं अगर आपको कोई दिखाती हूँ तो वो सिंगल पीस होता है, सिंगल मतलब सिंगल, वो सब लॉट में आया होता है। तो यहाँ पे उसके सेम टू सेम और कलर डिज़ाइन आपको नहीं मिल सकते। ओके, सो नेक्स्ट अब जो मैं शॉप दिखा रही हूँ ये भी दिल्ली कलेक्शन वाले भैया के बिल्कुल दुकान से निकलते ही राइट साइड पे चार कदम पे आपको मिलेगी, क्योंकि ये उन्हीं की शॉप का पार्ट है। तो यहाँ पे एक रेडी टू वेयर बहुत ही प्यारा सा सूट मैं आपको दिखा रही हूँ। प्राइस मैंने कोट कर दिया है। साइज़ की बात करूँ तो डबल एक्सएल के अकॉर्डिंग था। ये पैंट्स है आपकी पूरी रेडी टू वेयर, पर इसके साथ मुझे दुपट्टा बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। इतने प्राइस में इतना प्यारा सूट, कुछ अच्छा सा दुपट्टा देना चाहिए था। तो ये भी जो शॉप है ना, दिल्ली कलेक्शन वालों की ही शॉप का पार्ट है, बस ये बाहर लगती है। डिस्पेंसरी का जो बैक साइड मैं आपको दिखाती हूँ, डिस्पेंसरी की जो बिल्डिंग है उसका पीछे का जो एरिया, वहाँ पर ये पूरा शॉप आपको मिलेगा। मैक्सिमम प्राइस की मैं बात करूँ तो यहाँ पे तीन हज़ार रुपये तक का रहेगा। बाकी ग्यारह सौ, बारह सौ, पंद्रह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ हर रेंज के सूट इनके पास रहते हैं, प्योर वगैरह सबके। तो यहाँ पे भी मैं आपको दिल्ली कलेक्शन वाला ही कार्ड शेयर कर रही हूँ, अगर इनसे आप कोई ख़रीदारी करना चाहते हैं तो। इनकी दुकान से बाहर ये सब दुकानें आप समझ लो, मैं एक गोल घेरे में खड़ी हूँ और गोल गोल घूम रही हूँ, अपने चारों तरफ की दुकानें मैं दिखा रही हूँ। तो इनकी दिल्ली कलेक्शन वालों के बिल्कुल सामने आपको बॉडी केयर वाले भैया की दुकान मिलेगी। तो इनके पास छोटे बच्चों के तो बिल्कुल कैजुअल से कपड़े आए हुए थे, और दूसरी तरफ इन्होंने लेडीज़ के बहुत अच्छे से प्यारे से क्यूट से एकदम बारबी स्टाइल के ट्राउज़र्स लगा रखे थे सेल में।
और सेल प्राइस है आपका सिर्फ और सिर्फ टू फिफ्टी। लाइक ये ट्राउज़र्स वो हैं जो आप इजीली वेयर करके जिम जा सकते हो, वर्कआउट कर सकते हो। इसकी स्टिचिंग बहुत अच्छी होती है। देन डिस्पेंसरी के ही बैक साइड में जो ये झूले वाला पार्क मैं आपको दिखाती हूँ, यहीं पर आपको ब्रांडेड टॉवल वाले भैया मिल जाएंगे। मैं बहुत देर तक इनकी दुकान के चक्कर लगा रही थी, मुझे कहीं जगह ही नहीं मिल रही है, देख सकते हो, एंट्री करने के लिए। सो फाइनली एक दीदी यहाँ से खिसकी और मुझे जगह मिली। तो यहाँ पे जो बड़े वाले साइज़ के टॉवल्स आप नीचे देख रहे हैं, ये सब थे इस बार दो सौ रुपये की सेल में। तो ये कभी-कभी चेंज होते रहते हैं, कभी ये पाँच सौ के दो होते हैं, कभी ढाई सौ के दो, ऐसे कभी कभी कुछ भी प्राइस चेंज होता रहता है। बट है ये सारे ही उम्दा क्वालिटी के, जो भी आप लोग अच्छे से चेक करके ले सकते हो। एक एक पीस ब्रांडेड है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर इसी तरीके के टॉवल्स मैंने आपको कहाँ दिखाए थे, चांदनी चौक क्लॉथ मार्केट में। तो ऊपर आप जो देख रहे हैं यहाँ पे ये भैया दिखा रहे हैं, अ, सफ़ीना ब्रांड का रहेगा ये टॉवल, और ये है सिर्फ फोर हंड्रेड रुपीज़ का। इसमें ऊपर अलग-अलग डिज़ाइंस आपको मिलेंगे। लाइक जाहिर सी बात है मेल्स के लिए आप ले रहे हो तो आप पिंक कलर नहीं प्रेफर करते, वैसे तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, टॉवल का काम टॉवल वही करेगा, चाहे पिंक कलर हो चाहे ब्लू। लेकिन कई लोग होते हैं ना कलर को लेके, तो उनके लिए आपको ब्राउन शेड जैसे ब्लैक वगैरह, ग्रे ऐसे मिल जाएंगे। और ये बच्चों को, छोटे न्यू बॉर्न बेबीज़ को रैप करने के लिए टॉल है, बहुत ही प्यारी क्वालिटी में। और इसका जो मैंने अभी आपको चार सौ वाला सेट दिखाया, ये उसका छोटा साइज़ भी आपको मिल जाएगा सिर्फ थ्री हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है। साइज़ अलग-अलग है, थोड़ा बड़ा साइज़ जो है वो चार सौ का है। और यहाँ पे लाइक तीन चार साल के बेबी के लिए टॉवल रहेगा रैप करने के लिए, क्योंकि तीन चार साल का बच्चा तो पानी में बहुत अच्छे से नहाता है और फिर नंगू होके सीधा बाहर आ जाता है, तो उसके लिए आप ऐसे टॉवल्स ले सकते हो। नेक्स्ट जो टॉवल मैं दिखा रही हूँ ये हेड टॉवल है, तो ये सबके हेड को सूट करेगा। वन सिक्सटी रुपीज़ का है और ये भी सफ़ीना ब्रांड का है। इसमें कलर्स बहुत सारे हैं भैया के पास पैकेट में, ठीक है। सो ये ब्रांडेड टॉवल वाले भैया का पूरा मैंने आपको ऑलमोस्ट सारा कलेक्शन दिखा दिया है। और ऊपर यहाँ पे भैया के पास में कर्टन्स भी आपको मिल जाएंगे। ये सारे वही हैवी क्वालिटी वाले हैं। आ, मेरे थ्रू जो लेगा उसे भैया ने चौदह सौ में दो वो कर्टन देने हैं, क्योंकि वो वाकई बिल्कुल शाही वाले कर्टन्स हैं, वेलवेट वाले। सो, इनकी शॉप से थोड़ा सा आगे आप चलोगे तो आपको कॉर्नर में एक लेगिंग वाले भैया मिल जाएंगे। टू हंड्रेड रुपीज़ की सेल में इन्होंने लेगिंग्स की सेल लगाई हुई है और क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी वाकई। आप आओगे ना, लोगे तो देख लेना अपने आप। तो डिस्पेंसरी का बैक साइड है ये जो सारा मैं आपको दिखा रही हूँ। डिस्पेंसरी के बैक साइड में ही आपको ये वाले भैया मिल जाएंगे फैब्रिक वाले। इनके पास कभी भी कुछ भी फैब्रिक आता है और इस बार वाकई बहुत अच्छा फैब्रिक आया हुआ था। अगर इनके पास ये अवेलेबल होगा तो ये आपको ऑनलाइन भी दे देंगे। सो प्राइस मैंने यहाँ पे कोट कर दिया है। ये सब बड़े बने गए फैब्रिक हैं, इसलिए प्राइस भी थोड़ा सा ज़्यादा है। ये सब है प्योर की आइटम, डायबल है, चिकनकारी के साथ में बहुत हैवी आर्टिकल्स आप देख रहे हो। किसी किसी में पूरा चिकनकारी है, किसी में चिकनकारी के साथ सीक्वेंस भी है। जैसे आप देख रहे हो थोड़ा सा इसमें काम कम है, इसलिए प्राइस भी कम है।
ये सारा का सारा प्योर का और डायबल का फैब्रिक है। अगर अवेलेबल होगा तो भैया आपको ऑनलाइन भी दे देंगे, आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हो। और इनको मैंने आपको त्रिलोकपुरी के मार्केट में भी दिखाया था जो कि वेंसडे को लगता है, सो वहाँ पे भी भैया शॉप लगाते हैं। बाकी कॉन्टैक्ट नंबर आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो भी आपको पसंद आए आप ले सकते हो। आगे एक और भैया के फैब्रिक का मैं आपको शॉप दिखाऊंगी, वो भी ऑनलाइन देते हैं। सो भैया का फेस भी मैं साथ में दिखा रही हूँ। अगर आपको इनकी शॉप बाई चांस ना मिले ना तो आप ब्रांडेड टॉवल वाले भैया जो मैंने आपको दिखाए वो तो आराम से मिल जाएंगे यार, डिस्पेंसरी के बैक साइड में है बिल्कुल। उनको भैया का फेस दिखा देना कि ये कहाँ पर है, क्योंकि ये सब आपस में दोस्त हैं तो वो गाइड कर देंगे, देखो सामने वाली गली में लगाते हैं। ओके, भीड़ भाड़ में आपको इन केस ना समझ आए तो उनसे आप पूछ लेना। अच्छा, ये जो फैब्रिक भैया ने दिखाया है ये चंदेरी कॉटन का है, सिक्सटी रुपीज़ मीटर के हिसाब से। तो ये बिल्कुल प्लेन रहेगा, चाहे तो आप इसे डाई भी करा सकते हो। तो सामने डिस्पेंसरी वाली लेन में एक गली कटती है, वहीं पर ये भैया जी आपको मिल जाएंगे। इसी गली में मैं आपको दिखा देती हूँ कुछ बहुत ही सुंदर सी ज्वेलरी जो आगे और कहीं भी आपको इंद्रलोक में देखने को नहीं मिलेगी। भैया के पास में ऑक्सीडाइज जंग ज्वेलरी का बहुत अच्छा वाला कलेक्शन रहता है और प्राइजेस भी काफ़ी जेन्युइन होते हैं। जो नेक पीसेस आप यहाँ पे देख रहे हो वन फिफ्टी रुपीज़ के मिल जाएंगे इयरिंग्स के साथ में। खाली इयरिंग्स चाहिए वो भी मिल जाएंगे। और इस बार भैया एक मेटल की बड़ी सुंदर सुंदर ऐसी ये आ, माला लेकर आए हुए थे, देख सकते हो इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा है। पॉलिश के बारे में मुझे नहीं पता, लेने से पहले एक बार पूछ लेना। सो ये हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में थी। इसी गली में मैं आगे बढ़ी तो यहाँ पर भी फैब्रिक ही मिल रहा था। और ये गलियाँ कुछ और नहीं है, झूले वाला पार्क जो है उसके चारों तरफ बाउंड्री है, पार्क की बाउंड्री होती है, तो बाउंड्री के साथ साथ जो शॉपकीपर शॉप लगाते हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ।
एक एक करके
प्राइस मैंने इसका कोट कर दिया है क्योंकि भैया ऑलरेडी बिजी थे यहाँ पे फैब्रिक्स काटने में। लेकिन अगर आपको कुछ भी ऐसा डिज़ाइनर पीस चाहिए ना, इंद्रलोक आओ, आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। देखो इनके पास नेट भी है, प्योर का भी है, फुलकारी फैब्रिक भी है। अब आप कहोगे इनका नंबर नहीं दिया, भाई ये ऑनलाइन नहीं देते, इन्हें खुद भी नहीं पता होता इनके पास क्या फैब्रिक आएगा, राइट। इस गली में मैं आगे बढ़ी तो यहाँ पे देखो ब्लाउजेज़ के फैब्रिक मिल रहे हैं इतने सुंदर कि अगर आपका मान लो कोई है लहंगा या कुछ ऐसी साड़ी है जिसका ब्लाउज़ आपको छोटा हो गया या ओल्ड फैशन हो गया है, यहाँ से फैब्रिक लो, उसका नए ज़माने का ब्लाउज़ सिलवाओ और वेयर करो इतने कम प्राइस में। लाइक फिफ्टी रुपीज़ का भैया ने बोला था, लेकिन यार ऐसा तो है नहीं फिफ्टी रुपीज़ में बस फ्रंट फ्रंट का कपड़ा मिलेगा। तो फिफ्टी फिफ्टी मतलब कि एक पूरा जो पीस है ब्लाउज़ का फ्रंट बैक वो आपको हंड्रेड रुपीज़ का मिलेगा। इसमें वर्क देखो कितना प्यारा है, तो ये आप यहाँ से ले सकते हो अगर आपको मिल जाए तो। इंद्रलोक का दूसरा नाम है किस्मत, यहाँ पे सब कुछ बाय लक मिल जाता है। तो अगर कभी ऐसी चीज़ें मिले ना यार, ले के रख लिया करो। मतलब पचास रुपये सौ रुपये के बारे में सोचने वाली बात नहीं होती, कभी ना कभी ज़िंदगी में वो यूज़ हो ही जाता है, काम आ ही जाता है।
इनके बिल्कुल पास में आपको ये लेसेस वाले भैया मिलेंगे, जिनके बारे में मैंने बताया था कि ऑनलाइन भी देंगे। मैंने पूछा तो उन्होंने कहा हाँ दूंगा। तो पहले मुझे आप कमेंट करके बताओ कि किसने इनसे ऑनलाइन मंगवाई है, क्योंकि ऑलरेडी उस व्यूज़, उस चैनल पे भी बहुत अच्छे व्यूज़ आए थे, किसी ने इनको कॉल ना किया हो ऐसा हो नहीं सकता। तो आप पहले मुझे कमेंट करके बताओगे कि किसी ने इनसे ऑनलाइन मंगाया है या भैया को कॉल किया था ऑनलाइन लेने के लिए, इनका क्या रिस्पॉन्स रहा, मुझे बताओगे, उसके बाद मैं इनका नंबर दूँगी अगले वीडियो में। इनके बिल्कुल पास में एक और गली थी, अब वहाँ पे ना दो सौ रुपये में अच्छे सूट मिल रहे थे यार। <laughs> लाइक टू हंड्रेड रुपीज़ में एक्सपेक्टेड नहीं है इतने अच्छे कढ़ाई वाले सूट। दिल्ली वालों को अगर ना भी सुहाए तो भी गांव देहात में आज भी इस तरीके के सूट चलते हैं। तो टू हंड्रेड रुपीज़ में it's not that माड़ा, बहुत ही अच्छे हैं। जॉर्जेट के भी थे, देखो इतना प्यारा वर्क है, सिलने के बाद अच्छे लगेंगे, बाकी सबकी अपनी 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 पर्सनैलिटी होती है। सो ये थे सब दो सौ दो सौ रुपये के। और इन्हीं के पास में सामने साड़ियाँ भी लगी हुई थी जो कि थी थ्री हंड्रेड रुपीज़ में। ब्लाउज़ वगैरह का मुझे नहीं पता, दोबारा मिलेंगे तो ज़रूर दिखा दूँगी। यहाँ पे जस्ट पास में ही आपको मिलेंगे अकील भैया, और ये भी रखते हैं प्योर फैब्रिक्स डाइबल वाले। और यहाँ पे इनकी शॉप पे मैं जब भी जाती हूँ हमेशा यहाँ पे बुटीक वाली आंटीज़ जो होती है ना वो ही मिलती है मुझे। तो यहाँ पे भी प्योर का फैब्रिक मिलेगा, कुछ ऑलरेडी कलर्स में है, डाइबल भी मिल जाएंगे आपको। इनका भी नंबर आगे मैं शेयर करूँगी। और इन्होंने भी कहा है कि वो ऑनलाइन दे देंगे, लेकिन ऑनलाइन वाले वो कह रहे थे कि भाई बहुत ज़्यादा बार्गेन कराते हैं। तो यार देखो, अगर आपको रेट ठीक लग रहे हैं तो ओके, नहीं तो आप ये सोचो कि आप मार्केट नहीं आ रहे हो, दिल्ली नहीं आ रहे हो, धक्का मुक्की नहीं खा रहे हो। अगर ऐसे में अगर आपको बीस पचास रुपये ऊपर देने पड़े तो मुझे पर्सनली नहीं लगता कि कोई इसमें बुराई है। एक तो मैं इतनी मुश्किल से इन लोगों को ऑनलाइन के लिए मनाती हूँ और फिर आप ऐसे करते हो, बताओ। <laughs> तो ठीक है, अगर आपको सूट करता है लो, नहीं तो नो ज़बरदस्ती। तो ये भैया का कॉन्टैक्ट नंबर मैं शेयर कर रही हूँ। और इनकी जो दुकान है ना, हारून भैया के बिल्कुल लेफ़्ट में गली जाती है, देखिए आपने लेफ़्ट में जो मैं आपको फैब्रिक वाली गली दिखाती हूँ, बस उसी गली में आपको ये भैया मिलेंगे। और ये भैया क्या इन जैसे और भी बहुत सारे मिलेंगे फैब्रिक लिए हुए, सबके पास अलग अलग रहता है। अब ये देखिए एक और भैया की मैं दुकान दिखा रही हूँ, हंड्रेड रुपीज़ मीटर में इतना सुंदर सुंदर जॉर्जेट का और क्रेप का फैब्रिक था इनके पास। ऊपर वाला जो फैब्रिक है बस मैं पास से नहीं दिखा पाई, बहुत सुंदर है। यहाँ पे रेड की तरफ में जो कपड़े टंगे हुए हैं ये लाइक्रा सीक्वेंस वाले थे, और जो बीच में टंगे हुए हैं वो सिंगल मतलब सिंपल लाइक्रा वाले थे, जो लाइक्रा होती है रिंकल वाली लाइक्रा वो थी। अब यहाँ पे मैंने पहली बार एक दीदी को देखा है कुर्ती सेल करते हुए। इनके पास जो कुर्तीज़ हैं वो आपको 46 साइज़ तक में मिल जाएंगी और प्राइस रेंज रहेगा 300 से लेके साढ़े चार सौ रुपये की रेंज का, क्योंकि इनमें सबके साइजेस अलग हैं, सबका वर्क अलग है और फैब्रिक अलग है, रियॉन कॉटन ऐसे। तो ये एक पूरी गली है, इस गली में जब आप सीधे निकल जाओगे ना तो आपको हारून भैया जी की शॉप मिल जाएगी, ठीक है। ये बहुत ही सुंदर सी दीदी हैं और इनके बगल में मैंने आपको फैब्रिक वाले भैया दिखा दिए। अब जो मैं आपको फैब्रिक दिखा रही हूँ इसके बारे में मुझे आपसे कमेंट ज़रूर चाहिए।
मेरा बड़ा खून जलता है जब भैया की मैं शॉप पे जाती हूँ, यार ये इतना प्यारा फैब्रिक लाते हैं पर ये ना ऑनलाइन नहीं देते, क्या किया जाए बताओ, कैसे भैया जी को मनाया जाए ऑनलाइन देने के लिए। मेरे खुद मुंह में पानी आ गया यार, मुझे स्टिचिंग नहीं आती, पर ये प्योर मसलिन का बाटिक प्रिंट वाला सूट है, किसी में एम्ब्रॉयडरी किसी में सीक्वेंस वर्क। तो ये भैया बिज़ी थे तो मैंने सोचा वो कॉर्नर में आपको चिकनकारी वाला कॉटन का मल्टी कलर कपड़ा दिखा दूं, दूर से जितना देख लिया उतने में काम चला लो। इनके पास ही आपको हमेशा बॉलीवुड वाले एकदम बेहतरीन फैब्रिक मिलेंगे। अब मुझे कमेंट करके बताओ कि मैं इन भैया को आखिर मनाऊँ तो कैसे मनाऊँ ऑनलाइन के लिए। तो इस वीडियो को चलो मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ, मिलूँगी जल्दी ही, टाटा।